टाइम ट्वंटीफोर दियोज जस्पा सच दिखाने का और उनके लिए चलना फिरना मुम्किन नहीं है इतना ही नहीं इनके पती आरके गर्ब 84 वर्ष की हैं और एलमाईसर से पेडित हैं वो कहीं आ जा नहीं सकते उन्हें खुद अपने खाने पीने तक कर ध्धान नहीं रहता महिला की दो बेटियां शादी के बाद बाहर रहती है और बेटा सडक हाथते में जान गवा चुका है लगातार चक्तर काटने के बाद ये बुदर्ग महिला जब SPC से मिली तब जाते इनकी FIR दर्ज हो पाई मतलब कर रहे थे मुझारा तो मैं हिल भी नहीं सकती थी तो मेरे पास मैसे जब आया ये धाई लाख आपके रह गए हैं ये 19 अक्टोबर को मेरे पास मैसे जाया कि धाई लाख रह गए हैं तो मैंने बहुत दिमाग वरा हुआ हुआ कि साड़े नौ लाग थे उसमें से एक आख मेरा बिजली के बेल और इनमें गया है बाकी के मेरे कहां गए फिर मैं लेके बैंक में गई तो उन से कहा मैं किया ये मेरे इसका कम्प्रीट करके दुखा बढ़ा थे मनीश शो दिया मनीश तो उन से मैं मिली जबर्दस्दीन जाके मिली मैंने का ऐसे ऐसे ये बात हो है और हमारी FIR नहीं हो रही साइबर सेल वाले कुछ नहीं ले रही है हमारी रिकॉर्डिंग क्या होगा क्या नहीं तो उन्होंने मेरी है पूरी करी दरसल महीला की अकाउंट में से कुछ दुनों में ही पांच लाग चौरासी हजार रुपई निकाल लिए गए ये कैसे नि ये कारियाले में बुजरुग माता जी आई हुई थी और उनके साथ उनके दो पड़ोसी भी थे जिनके दोरह अपना एक प्राथनापत और कागजाब दिखाया गया और उनके दोरह बताया गया कि साइबर सल में जान चल लई है और ठीक से सायोग नहीं मिल पा रहा है उनक वो शायद अपडेट नहीं हो पाया, उसको ले करके वो लोग भी थोड़ा सा परेशान थे कि E-FIR अभी तक क्यों नहीं हो पा रही है, मेरे द्वरा देखा गिया, E-FIR चुकि जनरेट नहीं हो पाई थी तो मेरे द्वरा तुरंती प्राथनापत्र ले करके तुरंती कभी नगर थाने में अनुकदना पंजेकरत कराया गया और मेरे द्वारा उनसे खेदी प्रकट किया गया कि जो भी इस समय कोई दिक्कत हुई उनको चुकि वो बुजरुग महिला थी नो डाउट परेशानी उनको हुई थी और ये इंस्पेक्टर कभी नगर को निजदेशिक कि जल्दी ही उसमें जो भी लोग एक्यूजड है जो भी उसमें सलिप्त हैं उनको गिरत्तारी हो और कठोर कारवाई की ज़िया एस्पी सिटी मनीश मिच्रा ने मीडिया से बात करते हुए इस पूरे घटना क्रम के लिए खेद जताया एडिजरीन चेफ इकबाल सेफी के स सब्सक्राइब करें और हाँ बेल आइकन दबाना बिलकुल ना भूले